अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Muneeb Ur Rehman और आज physical pharmacy rheology का तीसरा लेक्चर है, rheology L three lecture three. तो अब इसमें हम पढ़ेंगे नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड। पिछले लेक्चर में मैंने न्यूटन्स लॉ को एक्सप्लेन किया और न्यूटोनियन फ्लूइड क्या होता है और फ्लूइड न्यूटोनियंस कौन से होते हैं। वाटर क्लोरोफॉर्म इसकी बेस्ट एग्जांपल है। अब हम चलते हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की तरफ। तो पीछे हमने कर्व की बात की थी, तो ये does not obey Newton's law of flow. Newton's law आपको पता है कि क्या होता है, दोबारा आपको बताता हूँ। Rate of shear is directly proportional to rate of is directly proportional to shearing stress. तो ये जो फ्लूइड्स होते हैं, fluid in which shear stress and rate of shear is not constant, इनका जो ग्राफ बनता है शेयर स्ट्रेस और रेट ऑफ शेयर के दरमियान वो कांस्टेंट नहीं होता, वो कांस्टेंट बिहेवियर शो नहीं करेंगे, मतलब कि विस्कोसिटी is variable. तो इनमें क्या होता है, या तो विस्कोसिटी ज़्यादा होती है या कुछ केसेस में विस्कोसिटी कम होती है जैसे जैसे हम अप्लाई करते हैं अपनी फोर्स को, ठीक है। तो इसके आगे मैं आपको बताऊंगा किन केसेस में विस्कोसिटी ज़्यादा होगी, किन केसेस में विस्कोसिटी कम होगी। रियोग्राम इज़ नॉट लीनियर, इनका रियोग्राम लीनियर नहीं आता। एग्जाम्पल है इमल्शंस, जेल्स और सस्पेंशंस। इनके अंदर ज़्यादातर फ्लोकुलेटेड और डिफ्लोकुलेटेड सिस्टम को हम पढ़ते हैं, ठीक है। आगे तीन टाइप्स हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लो की, plastic flow, pseudoplastic flow और Dilatant flow, ठीक है। Plastic flow को हम कहते हैं बिंगम बॉडीज या बिंगम फ्लो, ठीक है। क्यों कहते हैं? Those fluids which behaves like plastic, जो मटेरियल, जो फ्लूइड प्लास्टिक की तरह बिहेव करेंगे, जो भी चीज़ हम उनको कहेंगे बिंगम बॉडीज। अब इसको हम प्लास्टिक से रिलेट करते तो in this flow when we apply shearing stress initially no change in shearing strain. इसके अंदर क्या होता है, प्लास्टिक की तरह, देखिए मेरे पास ये प्लास्टिक है, ठीक है। मैं इसको क्या करता हूँ, फोर्स लगाई, फोर्स लगाई, एक फोर्स लगाई और ये वापस अपनी रिगेन कर रहा है अपनी पोजीशन को। तो क्या कर रहा है कि ये फोर्स लगाने के बावजूद फ्लो नहीं कर रहा, ठीक है, फ्लो नहीं कर रहा, वो वापस अपनी पोजीशन पे आ रहा है, डिफॉर्म तो हो ही नहीं रहा ना, वापस रीगेन कर रहा है, बिल्कुल वैसे ही हो जाता है। लेकिन एक पॉइंट आता है कि मैं उसको इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा करूँ कि वो ऐसे ही रहे, ठीक है। तो ये देखिए अभी ये ऐसे ही रह, रह रहा है, तो इस चीज़ को हम कहेंगे Plastic Flow, मतलब कि थोड़ी देर बाद ज़्यादा फोर्स लगाने के बाद एक ऐसा पॉइंट आया कि उस पॉइंट पे वो डिफॉर्म हो गया और वो फ्लो करना स्टार्ट कर दिया। तो in this flow when we apply shearing stress initially, initially का लफ्ज़ मैंने लिखा है no change in shearing strain. Shearing strain कहते हैं रेट ऑफ शेयर को, असल में शेयरिंग स्ट्रेन कहते हैं, एमसीक्यूज आ सकता है। Until the shear stress reaches yield value, एक वैल्यू, एक पॉइंट मिलेगा जिसपे वो रीच करेगा और फिर वो डिफॉर्म हो जाएगा। तो ये फ्लॉक्यूल्स हैं, एक पार्टिकल, एक मैंने पार्टिकल सिस्टम लिया जिसमें फ्लॉक्यूल्स बनाए, एग्रीगेट हुए हुए ये पार्टिकल सॉलिड के केस में या सस्पेंशन के केस में। हमने एफ वन लगाई, फोर्स लगाई, तो वो थोड़े से इंटरमीडिएट स्टेट में आ गए, ठीक है ना, इंटरमीडिएट स्टेट में आ गए, लेकिन वो अभी भी एग्रीगेट ही है। अगर मैं फोर्स को छोड़ दूंगा तो वो इंटरमीडिएट से वापस अपनी लोअरिंग यील्ड पॉइंट पर चल जाएंगे। लेकिन एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसपे, बल्कि लोअरिंग यील्ड पॉइंट जो होगा वो आगे आएगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसपे एग्रीगेशन होना बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी और फ्लो हो जाएगा। इसको, इस पॉइंट को हम कहेंगे लोअरिंग यील्ड पॉइंट और इस पॉइंट को इंटरमीडिएट यील्ड पॉइंट नहीं कहेंगे हम, इस पॉइंट को कहेंगे इंटरमीडिएट अप्लाइड फोर्स पॉइंट। जो इसके बाद फिर आएगा इंटरमीडिएट यील्ड पॉइंट, फिर आएगा फाइनल यील्ड पॉइंट। तो ये फ्लॉक्यूल्स है, फ्लॉक्यूल्स फोर्स लगाई तो वो डिफॉर्म होना स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन जब इधर हमने फोर्स छोड़ देंगे तो वो वापस अपनी रीगेन पोजीशन पे आ जाएंगे। इधर अगर हम और फोर्स लगाएंगे तो वो फिर वापस रीगेन नहीं होंगे, वो फिर डिफॉर्म होकर फ्लो होना शुरू हो जाएंगे। इसकी हम एक्सप्लेनेशन ग्राफ से भी देखते हैं और आगे इसकी जो आगे हम नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की टाइप्स हैं वो भी हम आगे देखते हैं। तो ये है यील्ड पॉइंट की definition. It is a point on which a fluid starts deforming but not according to Newton's flow. Fluid deform तो होगा लेकिन अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स फ्लो नहीं होगा, और न्यूटन्स फ्लो क्या कहता है, विस्कोसिटी कांस्टेंट रहेगी। इन यील्ड पॉइंट्स पे हमें विस्कोसिटी ज़्यादा भी मिल सकती है, यील्ड पॉइंट्स पे विस्कोसिटी कम भी मिल सकती है। तो कांस्टेंट विस्कोसिटी का यहाँ कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो rate of shear which is called G, shearing stress force, origin से ग्राफ स्टार्ट नहीं हो रहा, वो वाला ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट हुआ था। यहाँ मैंने फोर्स लगाई, फोर्स लगाई एफ वन, फिर फोर्स लगाई F two, F two force लगाने के बाद हमें एक पॉइंट मिला which is called lowering yield point. Lowering yield point को हम यू भी कहते हैं, ठीक है ना। तो लोअरिंग यील्ड पॉइंट है। अब लोअरिंग यील्ड पॉइंट से सीधा एक लीनियर ग्राफ शो कर रहा है। ये लीनियंसी न्यूटन्स लॉ को शो कर रही है, लेकिन ये कहीं कहीं पर डिसकॉन्टिन्यूस मैनर भी शो करता है, इस वजह से नॉन न्यूटोनियंस फ्लो हम इसको कहते हैं। स्टार्टिंग में Plastic Flow में डिफॉर्मेशन नहीं हुई, लोअरिंग यील्ड पॉइंट पे आकर पार्टिकल्स की एग्रीगेशन खत्म हो गई। इंटरमीडिएट यील्ड पॉइंट पे आधी आधी तरह जो मतलब कि फिफ्टी परसेंट वो फ्लॉक्यूल्स थे, फिफ्टी परसेंट वो वहाँ डिफ्लॉक्यूल्स थे, और फाइनल यील्ड पॉइंट पे हमारा Plastic Flow पूरी तरह से डिफॉर्म हो गया। इसकी एग्जांपल में मैंने आपको बता दिया कि फ्लॉक्यूलेशन सिस्टम ऑफ सस्पेंशन है और इमल्शंस है। मैथमेटिकल फॉर्म में हम देखते हैं according to Newton's law of fluid, ठीक है, G is directly proportional to F in plastic flow. Plastic flow में क्या होगा, ये देखिए मैंने एक, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है। ए से बी के दरमियान जो बिहेवियर है वो नॉन न्यूटोनियन है, और बी से सी के दरमियान जो बिहेवियर है वो न्यूटोनियन है। तो ए से बी मतलब कि एफ या फोर्स ही लगा रहे हैं ना, शेयरिंग स्ट्रेस है, फोर्स है, एफ और एफ टू इनके दरमियान क्या हो रहा है कि नॉन न्यूटोनियन बिहेवियर शो हो रहा है। तो अगर मैं क्या करूं, एफ और एफ को मैं माइनस कर दूं, अच्छा विस्कोसिटी को हम यू से शो करते हैं, ईटा या यू से विस्कोसिटी को, ठीक है, और लोअरिंग यील्ड पॉइंट को हम एफ से शो करते हैं, ठीक है। मतलब कि ये lowering yield point B point हमारा एफ हुआ और ए पॉइंट हमारा फोर्स एफ हुआ, ठीक है। तो इन दो पॉइंट के दरमियान नॉन न्यूटोनियन है, अगर हम इनको माइनस कर दे तो आगे न्यूटोनियन बिहेवियर शो करेगा। तो क्या हुआ, F minus F which is called which is directly proportional to G, rate of shear, F minus F proportionally को कांस्टेंट हटाया तो हमारे पास ईटा आ गया, ईटा इज कॉल्ड विस्कोसिटी। लेकिन प्लास्टिक फ्लूइड के केस में ईटा हमारे पास यू में तब्दील हो जाएगा। Plastic Flow की viscosity equal to अब ये फोर्स है, ठीक है, shearing force minus F intermediate वो लोअरिंग यील्ड पॉइंट और डिवाइडेड बाय जी। तो, तो ये फॉर्मूला आ गया एक जिसको हम कहते हैं, जो मैथमेटिकली इसका हमारे पास नाम है the formula of plastic flow. हम Plastic Flow में इस फॉर्मूले को डील करते हैं, ठीक है। अब आगे हम चलते हैं कि इसकी एग्जांपल पे flocculated system suspension of zinc oxide in mineral oil, ये इसकी एग्जांपल्स हैं, ठीक है। तो हमारा Plastic Flow हो गया। अब हम चलते हैं Pseduplastic Flow में, जो दूसरी टाइप है नॉन न्यूटोनियंस फ्लो की। तो Pseudoplastic, इसको हम कहते हैं शेयर थिनिंग सिस्टम। क्यों कहते हैं, आगे हम पढ़ते हैं। In this type there is a change in deformation which is called rate of shear with the change in shearing stress, ठीक है। ये लाइन ये कह रही है कि हम जैसे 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 हमारा शेयरिंग स्ट्रेस चेंज होगा वैसे वैसे डिफॉर्मेशन होगी। ये तो न्यूटन्स लॉ में भी होता है, लेकिन but this change is not constant. Newton's law में विस्कोसिटी कांस्टेंट थी, इसमें ये कांस्टेंट नहीं होगी, लीनियर नहीं होगी, which is not constant. Constant यहाँ मैंने शो किया linear. It is called shear thinning system because, क्यों कहलाता है, एमसीक्यूज में आ सकता है, viscosity decreases with the increase in shearing force. हम क्या करते हैं इसको शेयरिंग, शेयर थिनिंग सिस्टम इस वजह से कहते हैं, थिन का मतलब क्या होना, विस्कोसिटी कम हो, ठीक है। जिस चीज़ की विस्कोसिटी कम होती है बेसिकली वो थिन होता है, ठीक है। तो हम जब फोर्स लगाएंगे, फोर्स लगाएंगे तो हमारी जो विस्कोसिटी है वो कम होगी, इस वजह से शेयरिंग थिनिंग, थिनिंग सिस्टम है। ये जो बेसिकली Pseduplastic System होता है ना, इसमें ज़्यादातर जो एग्जांपल्स हैं वो ड्यूल सिस्टम होते हैं, टू सिस्टम या बायफेजिक होते हैं। जिस तरह ट्रैगेंथ एक गम है in H two, sodium alginate gum है इन एच टू, सोडियम ये carboxy methyl cellulose in H two, H two H two H two, हर एक में वाटर को ऐड किया तब जाकर Pseudoplastic बनेगा। और वाटर, अब मैं इसकी एग्जांपल ऐसे देता हूँ कि हमने एक जेल रखा है, उसके अंदर वाटर डाला है, ठीक है, और वाटर और जेल जो है बिल्कुल मतलब कि वाटर हमने ज़्यादा डाला है, sixty percent water forty percent gel है। हम उनको मिक्स करेंगे, फोर्स लगाएंगे, क्या कर रहे हैं हम, फोर्स असल में शेयरिंग स्ट्रेस है, शेयरिंग स्ट्रेस लगाए जा रहे लगाए जा रहे तो हमारा सिस्टम थिन हो जा रहा है, वक्त के साथ साथ थिन हो जा रहा है, तो इसलिए हम कहते हैं शेयर थिनिंग सिस्टम, फोर्स के बाद थिन हो रहा है, मतलब कि विस्कोसिटी कम हो रही है जैसे जैसे हम रेट ऑफ शेयर बढ़ा रहे हैं। तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो इस तरह बनेगा कि रेट ऑफ शेयर जो है वो इस तरह का ग्राफ बनेगा, ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। रेट ऑफ शेयर से फोर्स लगाने से रेट ऑफ शेयर बढ़ तो रहा है लेकिन कांस्टेंट वे में नहीं, यहाँ चेंज है, यहाँ चेंज है, यहाँ चेंज है, बिकॉज हमारी विस्कोसिटी कांस्टेंट नहीं है। इसकी एग्जांपल मैंने बता दी, गम्स इन एच टू ओ। तो आगे हम Dilatant flow पढ़ेंगे और ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा Dilatant flow। तो आई होप आपको समझ में आ गई हो। अगर आपकी कोई क्वेश्चन क्यूरी वगैरह हो तो आपने मुझे ज़रूर बताना है। अच्छा, तो जो हमने Pseduplastic Flow पढ़ा था इसका एक फॉर्मूला है, जिस तरह उसका हमने एक फॉर्मूला बताया था Plastic Flow का, इसका Pseudoplastic है एफ एन फ्रैक्शनल एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट है, फ्रैक्शनल एक्सपोनेंट है equal to eta G, where N अगर ग्रेटर देन वन होगा तो Pseudoplastic होगा, एमसीक्यूज है, अगर इक्वल टू वन होगा तो न्यूटन फ्लो। अच्छा, ये लेक्चर हमारे यहाँ तक एंड हुआ है और इसके बाद हम करेंगे Dilatant flow। अगर आपको कुछ भी कोई क्वेश्चन क्यूरी वगैरह हो तो मुझे आप कमेंट में भी कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं मुझसे। जज़ाकल्लाह।